अभी अगर मौसम का स्थिती के बारे में बात करें तो हमारा जो मेइन वेदर सिस्टम से एक आपका एक लोग प्रेशर बन चुकी है आपका नौट वेस्ट जोईनिंग वेस्सेंट्रल बेय पिंगॉल में ये सिस्टम जो है धीरे धीरे अक्रोस पेनिंसुलर इंडिया सेंट इंडिया को पर सजा रही है और वेस्ट कोस्ट में हमारा ओफ्शोर ट्रफ है इन सभी सिस्टम के कारण अभी वेस्ट कोस्ट बहुत अक्टिव रहेगी आपका गुजरात, कॉंकन, गोवा, मध्य महराष्ट्र और इस कोस्टल करनाटका, साथ इंटिया करनाटका, इन सभी जगह अब आज और कल एक्स्ट्रीमली हेवी रेइनफॉल होने की पॉस्बिल्टे यानि 20 सेंटिमीटर से ज़्यादा बारिश रहने की संभावना है जिसके चलते हमने रेड अलर्ट जारी किया हैं पूरा वेस्ट कोस्ट में बाकि अगर रीजन का बात करें तो आपका बारिश होने के समझाः जिसके लिए हमने औरेंज इलट जारी किये हैं एक लुप कर्शिर के कारण से आपका थोड़ा सा बारिश ए ओरिशवें रहेगी जादा मगर आगे फिर नहीं में घड़ जाएगी एक और लुपूरा बनने की अतिभारी वर्षा होने की possibility है वेस्ट कोस्ट का ये जो बारिश का बात बताया ये जारी रहेगी अगले चार से पांस दिन तक यानि की very heavy से लेके extremely heavy बारिश चलती रहेगी अगले चार से पांस दिन नौर्थ इंडिया के अगर बात करें तो अभी बारिश आज कुछ खास नहीं है मगर कल थोड़ा कल भी नहीं परसों से थोड़ा उत्राकंड में बारिश बढ़ने की संभावना है हम very heavy rainfall का चेताबनी जारी कर रहे हैं उत्राकंड के लिए और बाकी पूरा देश में नौर्थ इस में खास पारिश होने की संभावना नहीं है बहुत light टाइप का ही बारिश रहेगी तो यानि कि नौर्थ का अगर बात करें तो 17-18 तारिक को very heavy होने की possibility है उत्राकंड में heavy rainfall भी होने का possibility है प्लेंज में और वेस्ट कोस्ट में चार से पांस दिन तक very heavy से लेके extremely heavy बारिश रहेगे और red alert या orange alert में ही वेस्ट कोस्ट चलेगा और East India आपका आज के बाद थोड़ा सा कम होके उसके बाद दुबारा आपका 19-20 तारिक तक फिर से बारिश काफी बढ़ने की संभावना है कि देखे यह जो बारिश हो रही है अभी पूरा नौर्थ इंडिया में मौनसून ट्रफ काफी सक्रिये हैं इसके कारण से जिसके लिए आपका easterly winds आ रही है और हमारा भारी सहतिभारी वर्षा आपका इस राजस्तान तक होने के संभावना है तो दिल्ली जो आती है दिल्ली में इतना local scale में अभी हम बहुत ज्यादा भारी वर्षा का चेतावने नहीं जारी कर रहे हैं हम अभी आज के लिए light to moderate rain का ही दिये हैं और उमीद है कि अगले चार से पांस दिन तक इससे ज़्यादा अभी बारिश होने का possibility नहीं है मगर जैसे बताए कि ये localized बारिश है जिसके चलते हमारा उमीद है कि अगर बारिश का स्थीती बढ़ेगा तो हम इमेडिटल उसको नौकस्ट स्केल में कवर करेंगे यानि दो से तीन घंटे के चितावनी जरूर रहेगा